तो हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जैव प्रक्रम। आप लोग देख रहे हैं कक्षा दसवीं और ये सब्जेक्ट biology का है और जिसके पहला अध्याय जो दिया गया है जैव प्रक्रम दिया गया है। और जैव प्रक्रम को आपको ऐसे मैं समझा दूंगा जैसे कि आप सीधे समझ जाओगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। और मैं एक ही बात कहूँगा, कोई बच्चा इसका नोट्स मत बनाना, अभी मेरे से पढ़ के नोट्स मत, मत बनाना, लेकिन डायरेक्ट आपके ब्रेन में चला जाएगा, याद हो जाएगा, तो दिक्कत होगा ही नहीं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जैव प्रक्रम का इंग्लिश होता है लाइफ प्रोसेस, आप लोग याद रखें। तो जैव प्रक्रम भाई कहते किसको हैं, बड़ा गौर से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। प्रत्येक जीव इस संसार में जीवित रहने के लिए बहुत सारा कार्य करता है। इसमें से मुख्य कुछ कार्य हैं जिसके बिना जीवित रहना असंभव होता है, उसे जैव प्रक्रम कहते हैं। अब थोड़ा सा एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि हम लोग का सांस बंद कर दिया जाए तो क्या हम लोग जिंदा रहेंगे? कहिएगा नहीं। तो वही कुछ है, तो सुन लेते हैं। एक लाइन में हम लोग बोलेंगे जैव प्रक्रम वे सभी प्रक्रम जो संयुक्त रूप से जीव के अनुरक्षण का कार्य करता है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, जैव प्रक्रम कहते हैं। क्लियर हो गया। अब हम आपको बताएंगे यहाँ पे जैव प्रक्रम, यहाँ पे जो है जैव प्रक्रम में कौन-कौन से प्रक्रम हैं, कौन-कौन से प्रक्रम हैं जिसे हम जैव प्रक्रम कहेंगे, ये बात आता है। तो चलिए जैव प्रक्रम में कौन-कौन से प्रक्रम है, तो हो गया पोषण हो गया, शोषण हो गया, वहन हो गया और उत्सर्जन हो गया। इस चीज़ को हम लोग पूर्ण रूपेण डिटेल से समझने वाले हैं, तो टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। पोषण, शोषण, वहन और उत्सर्जन क्या है एकदम डिटेल से, ऐसा नहीं कि पोषण का हम आप लोग को डिफिनेशन बता दिए हो गया, नहीं, पूर्ण रूपेण डिटेल से आप लोग को समझाएंगे। तो ये पोषण क्या है, हम लोग जब कमज़ोर हो जाते हैं, देखते हैं कमज़ोर हो जाते हैं, तो डॉक्टर जो हम, हम लोग को बोलते हैं प्रोटीन युक्त खाना खाइए, प्रोटीन युक्त खाना खाइए। तो हम लोग क्या करते हैं, जो प्रोटीन युक्त खाना होता है उसे खाना स्टार्ट कर देते हैं। और आपने गौर किया होगा, खाना खाने के बाद दो से तीन दिन बाद हमको फ़ायदा मिलता है, क्योंकि जब हम लोग खाना खाते हैं उसके बाद पचता है, पचने के बाद जो है वो अवशिष्ट पदार्थ बाहर होता है, बाकी जो बचा हुआ था वो हमारे शरीर में जाता है और हम लोग को ऊर्जा मिलता है, ठीक है। तुरंत ऊर्जा नहीं मिलता है, एक से दो दिन के बाद जो है ऊर्जा मिलना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि आगे का जो काम था वो होगा तभी ना। तो ये हो गया आप लोग का पोषण, मतलब भोजन ग्रहण करना, पचे भोजन का अवशोषण एवं शरीर द्वारा अनुरक्षण के लिए उसका उपयोग करना पोषण कहलाता है। तो भाई आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। तो हम लोग देखेंगे पोषण के आधार पे जीवों को दो समूह में बांटा गया। देखिए पोषण के आधार पर ही जीवों को दो समूह में बांटा गया। एक वैसा होते हैं इंसान जो दूसरे पर आश्रित रहता है और एक ऐसे इंसान होते हैं जो खुद पे आश्रित होता है।
तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, पोषण के दो भाग में बांटा गया, एक स्वयं पोषी पोषण और दूसरा विषम पोषी पोषण। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा, स्वयं पोषी पोषण जो है खुद से खाना वगैरह बना लेता है, इसे किसी और का ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ये अपने से खाना बना लेते हैं। और विषम पोषण की बात करें तो यह जो है दूसरे जीव पर निर्भर रहता है, दूसरे चीज़ पे निर्भर रहता है। तो यहाँ पे हम लोग इसको थोड़ा डिटेल से समझते हैं। पोषण वह तरीका जिसमें जीव अपने आसपास के वातावरण उपस्थित सरल और जैविक पदार्थ जैसे सी ओ टू हो गया, हवा जो है सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन बनाता हो, उसे ही हम लोग कहते हैं स्वयंपोषी। अब आप लोग हरे पेड़ पौधे को देख लीजिए, वो जो है सूर्य के प्रकाश से रोशनी लेके अपना खाना बनाता है और साथ ही वह हवा से जो है सी ओ टू ग्रहण करता है और धरती से वो पानी ग्रहण करता है, उसे ही हम प्रकाश संश्लेषण भी कहते हैं। तो चलिए आगे हम लोग समझेंगे प्रकाश संश्लेषण। अब यहाँ पे विषमपोषी की बात करें, पोषण का वह तरीका जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता है बल्कि अपने भोजन के लिए अन्य जीव पर निर्भर होते हैं। मैं यहाँ पे एक बात करूँ, जैसे कि हम लोग हो गए, मानव हो गए और अन्य जीव हो गए। जैसे कि हम पहला एग्जाम्पल लेते हैं शेर को, और शेर को जो है शेर दूसरे जीव को मार के खा जाता है। जिस दिन शेर को शिकार नहीं होगा तो वो क्या होगा, भूखा होगा, वो खुद से तो खाना नहीं बना सकते। वो पेड़ एक ऐसा चीज़ है जो अपने जगह पे अस्तित्व होकर भी अपना खाना बना लेता है, किसी से कुछ मांगने के लिए नहीं जाता। वो प्राकृतिक से जो है सूर्य की प्रकाश ले लेता है और हवा से जो है सी ओ टू ले लेता है। जब धरती से नमी रहती है ज़मीन में और वो पानी ग्रहण कर लेता है। तो सबसे बढ़िया क्या है, पेड़ पौधे है। और यहाँ मानव जो है, मानव भी हम लोग जो है दूसरे चीज़ पे आश्रित रहते हैं। लेकिन इतना हम डीप नहीं जाना चाहिए मुझे। मैं आपको बता दूँ, विषमपोषी वैसे जीव हैं जो किसी दूसरे पर निर्भर रहता है। बस समझ गए होंगे, आशा करते हैं। तो अब हम लोग आपको बताएंगे स्वयंपोषी पोषण। स्वयंपोषी पोषण हरे पौधे में कुछ अन्य जीवाणु जीवाणु प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं। और हरे पौधे हरे पौधे ही आप लोग को स्वयंपोषी नहीं हुआ, कुछ जीवाणु मतलब बैक्टीरिया भी जो है प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग आगे देखते हैं क्या दिया गया है प्रकाश संश्लेषण, आगे हम आपको पढ़ाते हैं। जैसे कि हमने बताया स्वयंपोषी, जैसे कि हमने बताया स्वयंपोषी प्रकाश संश्लेषण वह प्रक्रम है जिसमें स्वयंपोषी बाहर से लिए पदार्थ का को ऊर्जा संचित रूप से परिवर्तित कर देता है। यह पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में लिए जाते हैं। देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड और जल H two O, H two O क्या होता है, जल होता है, जो सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में। सूर्य के शर्त दो ही है कि सूर्य की प्रकाश होना चाहिए और क्लोरोफिल होना चाहिए। उपस्थित में कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर देता है। ये जो आप लोग देख रहे हैं C six H twelve O six, ये जो है कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर देते हैं। इससे उनका खाना बन जाता है और वो अपने और संचित कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे, लेकिन नहीं, आपको पूर्ण रूपेण समझना है, एकदम डीप में लेके जाके समझाएंगे। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्ची सामग्री, देखिए प्रकाश संश्लेषण सूर्य से प्रकाश ले लेता है और क्लोरोफिल हो जाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड स्थलीय पौधे इसे वायुमंडल से प्राप्त कर लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। और आप लोग को पता है हरे पेड़ पौधे जो है ये क्लोरोफिल जो आप लोग देख रहे हैं, कोई पूछेगा क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई ये बताओ जो पेड़ पौधे का रंग जो है हरा क्यों होता है, तो भाई आपको बताना है क्लोरोफिल के कारण पेड़ पौधे का रंग, पत्तियों का रंग जो है हरा होता है। अब यहाँ पे दूसरा सवाल आता है कार्बन डाइऑक्साइड। पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, वो मतलब हम लोग के लिए वह स्वस्थ वायु है, आयु वायु जो है वह गंदा वा, वायु है और ऑक्सीजन हम लोग ग्रहण करते हैं, जैसा कि आप लोग को पता है। तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड वो खुद ग्रहण कर लेते हैं और हम लोग के लिए स्वच्छ ऑक्सीजन देते हैं पेड़ पौधे, इसलिए पेड़ पौधे बोला जाता है, लगाइए, ठीक है। तो यहाँ पे जल, जल जो है स्थलीय पौधे जड़ों द्वारा मिट्टी से अवशोषण कर लेता है, खुद वो अवशोषण कर लेता है। अब हम लोग यहाँ पे आगे आ चुके हैं, जो कि अब हम आप लोग को पता है पेड़ पौधे को नाक नहीं होता है, ठीक है। हम लोग को एक नाक दे दिया, दो छिद्र हैं उसमें, जहाँ से हम लोग अच्छी तरह से सांस ले लेते हैं। लेकिन कभी देखे हैं पेड़ पौधे को नाक होते हुए? नहीं देखे हैं। चलिए हम आपको बताते हैं, नाक नहीं होते हैं। तो चलिए हम आपको पूर्ण रूपेण समझाते हैं कैसे नाक होते हैं और पेड़ पौधे भी हमारी तरह श्वासन लेते हैं, सांस लेते हैं। चलिए ठीक है, समझिए। अब ये रंध्र स्टोमाटा, देखिए स्टोमाटा क्या है हम आपको समझा देते हैं। पत्ती की सतह पर सूक्ष्म छोटे-छोटे छिद्र होते हैं। अब आप लोगों को समझ में आ गया, सूक्ष्म मतलब छोटे-छोटे छिद्र जिसे हम अपने खुले आंख से नहीं देख सकते हैं, माइक्रोस्कोप की सहायता से आप लोग देख सकते हैं, उन्हें कहते हैं स्टोमाटा कहते हैं, ठीक है, मतलब उसे रंध्र कहते हैं। अब आपको मैं, मैं बता दूं रंध्र का जो प्रमुख कार्य क्या होता है वो भी आप लोग समझ लीजिए। प्रकाश संश्लेषण के लिए गैस अधिकांश आदान प्रदान उन्हें छिद्र के द्वारा होता है, ठीक है। वाष्प उत्सर्जन प्रक्रिया में जल, जल वाष्प के रूप में रंध्र द्वारा निकल जाता है।
तो यहाँ पे देख रहे हैं रंध्र छिद्र, ठीक है। रंध्र छिद्र क्या करता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड को अपने ओर लेता है। और इसका जो कार्य क्या है, द्वार कोशिका का, द्वार कोशिका जो ये छोटे छोटे आप लोग देख रहे हैं सर्किल टाइप का, वो आप लोग उनका क्या कार्य है, जब वो कार्बन डाइऑक्साइड को लेता है अपनी ओर तो वह सुकड़ जाता है, ठीक है। और जब वह ऑक्सी बंद करने का मन होता है या जब मर्जी हुआ वो बंद करते हैं छिद्र अपने, तो छिद्र जब बंद होता है द्वार कोशिका क्या होता है, फूल जाता है। तो ये होता है द्वार कोशिका का नाम। सीधी सी बात है, द्वार कोशिका मतलब द्वार होता है जहाँ से हम अंदर बाहर जा सके, तो वो होते रंध्र छिद्र, जहाँ जो है एक छिद्र में क्या होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लिया जाता है और द्वार कोशिका द्वारा वो द्वारिका होता है, मतलब बंद करना, और उसका जो कार्य होता है खोलना। तो ये होते हैं। तो ये सारे जो है आप लोग देख रहे हैं, ये सारा जो है द्वार कोशिका है और बीच में जो है ये रंध्र छिद्र है, ठीक है। तो आप लोग अच्छी तरह से समझ ही गए होंगे कि ये स्टोमाटा क्या है, पूर्ण रूपेण समझाने की कोशिश की। चलिए हम लोग आगे देख लेते हैं आगे क्या दिया गया है। तो हम लोग देखेंगे विषमपोषी पोषण। तो इससे पहले हम लोग देख चुके हैं समपोषी पोषण, अब हम लोग देख लेते हैं विषमपोषी पोषण को। हम बोले थे पहले ही आपको पूर्ण रूपेण डिटेल से बताएंगे, तो चलिए हम आपको बता देते हैं यहाँ पे विषमपोषी पोषण। विषमपोषी पोषण को जो है तीन तरह से बांटा गया, तीन प्रकार से बांटा गया। तो कौन-कौन से है वो आप लोग समझ लीजिए और बहुत अच्छा से समझ जाइएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए देखिए, प्राणी, प्राणी संपोषण होता है, प्राणी संपोषण होता है जो कि इसमें जो है जीव संपूर्ण भोज्य पदार्थ को अंतर्ग्रहण करते हैं और उनका पाचन शरीर के अंदर होता है। तो आगे आपको देखने को मिलेगा अमीबा का पोषण। यहाँ पे देख रहे हैं ना अमीबा का पोषण। प्राणी संपो-, संपोषण जो होते हैं वो जो है क्या करते हैं, अपने अंदर जो है खाना जैसे ही आता है वो अपने अंदर ले लेता है, ठीक है। तो उसे हम कहेंगे क्या, प्राणी संपोषण। कैसे, देखिए एक इंसान भी होता है, इंसान जब हम लोग खाते हैं तो पेट के अंदर खाना ले लेते हैं, तो उसे क्या कहेंगे, प्राणी संपोषण कहते हैं। सीधी सी बात, इसमें सम-, जीव संपूर्ण भोज्य पदार्थ को अंतर्ग्रहण करते हैं तथा उसका पाचन शरीर के अंदर होता है। भाई पाचन शरीर के बाहर तो नहीं होगा, अंदर ही होगा ना। आशा करते हैं समझ गए होंगे। चलिए अब अगला देखिए, मृतजीवी पोषण। मृतजीवी पोषण अपना भोजन मृत जीवों के शरीर व सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त होता है। बारिश के मौसम में आप लोग को याद होगा, बारिश के मौसम में एक मशरूम जैसा उगल जाता है, जहाँ पे गोबर वगैरह ज़्यादा होता है, वहाँ पे उसको ऐसे बोला जाता है, गोबर छत्ता भी बोला जाता है, इंग्लिश में बोले तो मशरूम भी बोला जाता है, कवक होते हैं, तो वो आप लोग देखे होंगे। वो जो मृतजीवी अपना भोजन अपना भोजन मृतजीवी के शरीर पर सड़े गले कार्बनिक पदार्थ से प्राप्त करते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, मृतजीवी कहते हैं। उदाहरण के तौर पे फफूंदी और कवक, ठीक है।
चलिए समझ गए होंगे। अब आप लोग समझ जाइए परजीवी पोषण। परजीवी पोषण, परजीवी अन्य जीव के शरीर के अंदर या बाहर रहकर उसको बिना मारे, उसको बिना मारे उससे अपना पोषण प्राप्त करता है, उसे क्या कहते हैं? परजीवी पोषण कहते हैं। नहीं समझ में आया तो हम आपको बताते हैं। आपके सर में, चलिए आपके सर में नहीं किसी और के सर में देखते हैं जू होता है, और कुछ जानते हैं, कुछ इंसान ढीला भी उनके नाम से जानते हैं। तो जू जो होता है हमारे शरीर में रहता है और बाल में रहता है अक्सर, ये बाल में वो काटते रहता है, वो हमारे खून को, ब्लड को चूसते रहता है। तो ये जो है किसी और के, अब यहाँ क्या डिफिनेशन था, मतलब जीवों के शरीर के अंदर या बाहर रहकर उनके बिना मारे अपना पोषण करता है। तो बाहर वाला एक जान गए जू। अब देखिए जोंक, जोंक जो हम लोग जानते हैं फीताकृमि, तो जोंक जो है हमारे पेट के अंदर रहकर हमारा भोजन में, आप लोग ये सारी चीज़ आप लोग डिक्लेयर हो गया कि हमारे पेट में भी जोंक रहता है और जोंक जो है अपना पोषण प्राप्त करता है हमारे पेट के अंदर से। हम लोग भोजन खाते ही हैं, साथ में वो भी मज़ा लेता है। तो चलिए, और एक यहाँ पे वृक्ष में अमरबेल है, ठीक है। जो अब हम लोग विषमपोषी के हम आपको लगभग तीनों पार्ट हम क्लियर कर दिए। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे आ जाता है अमीबा का पोषण। यदि हम पोषण ही पढ़ रहे हैं, सिर्फ पोषण का डिफिनेशन से नहीं होता है, पूर्ण रूपेण उसका जानकारी होना चाहिए। अमीबा में पोषण, देखिए हमने इससे पहले भी बताया था, अमीबा का एक केंद्रक होता है और खाद्य कण होता है। और सबसे इसका बड़ी बात हम बताते हैं आपको, अमीबा का कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है, कोई आकार इसका नहीं होता है, ये किसी भी आकार में हो सकता है अमीबा। चलिए अमीबा जो है का पोषण कैसे होता है ये बात चल रही है तो हम बताते हैं। ये देखिए खाद्य रितिका आप लोग को दिख रहा है, खाद्य रितिका और खाद्य कण। ये जो है अमीबा, यदि ये मान लीजिए ये भोजन है और अमीबा जो है यहाँ पे इस तरह से भी इसको अपने ओर ले सकता है, अपने अंदर डाल लेता है। अमीबा का पोषण इसी तरह होता है। आपको ये सारा चीज़ आपको लिख देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे आप लोग को बता रखा। अमीबा भोजन अपने पादप की सहायता से घेर लेता है, ठीक है, खाद्य रितिका तक लेके जाता है। खाद्य रितिका में जटिल पदार्थ का विघटन, विघटन मीन्स क्या होता है, तोड़ना, सरल पदार्थों में किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे देख लीजिए बचा हुआ अपच, मतलब जो खाना नहीं पचा, जो भोजन नहीं पचा, कोशिका के सतह की ओर गति करता है, ठीक है, कोशिका के सतह की ओर गति करता है। देख लीजिए यहाँ पे ये वाला सारा पार्ट आप लोग को मैं थोड़ा जूम करके दिखा दूँ। ये गति करता है, ये चारों तरफ जो है गति करता है। ये पदार्थ शरीर से बाहर निष्कासित कर दिया जाता है, बाकी जो बच गया वो पोषण अमीबा का जो है वो अपना शरीर से बाहर भी कर देता है, ठीक है, इसमें होता है।
तो चलिए हम लोग देख लेते हैं आगे। आगे हमारा जो टॉपिक है पैरामीशियम में पोषण। चलिए तो आप लोग ने देखा अमीबा का जो पोषण होता है, अमीबा का कोई स्ट्रक्चर नहीं होता, पहला बात सीखने को मिला। और अमीबा जो है अपना पोषण घेर लेता है चारों तरफ से और उसको जकड़ लेता है और अपने अंदर ले लेता है। जैसे कि मानव हो गया, मानव हम लोग रोटी खा लेते हैं, मुंह में डायरेक्ट पेट में चल जाता है और पेट में ही प्रक्रिया होता है उसका पाचन आचन का। तो हम लोग देखते हैं पैरामीशियम, पैरामीशियम पैरामीशियम में जो है कोशिका की तरह ढके होते हैं। पैरामीशियम एक बाल होता है, मान लिया जाए ये पैरामीशियम है और मान लीजिए ये पैरामीशियम है और इसमें एक छोटे छोटे बड़े बड़े जो हैं बाल होते हैं, ये भोजन को एक विशिष्ट स्थान से ग्रहण करते हैं। तो अमीबा में इसी तरह का पोषण होता है। इसमें बाल से मतलब ये अपने और ढक नहीं सकता है, इनका जो बाल होते हैं यह पूरी तरह से सतह से ढके हुए रहते हैं, ये चारों तरफ से ढके होते हैं बालों से, और इससे जो है भोजन बाल इनका ग्रहण करता है और अपनी ओर खींच लेते हैं। भोजन एक विशिष्ट स्थान से ही ग्रहण किया जा सकता है इसमें पैरामीशियम में, ठीक है। तो आगे चलते हैं, आगे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे मनुष्य में पोषण। हम लोग तो अमीबा में जान गए, पैरामीशियम में जान गए, लेकिन भाई हम लोग को मनुष्य में भी तो जानना है। चलिए सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए मनुष्य में पोषण, आप लोग को ऊपर में दिख रहा है अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वेगीकरण, बाह्य क्षेपण। चलिए एक एक चीज़ को हम अच्छी तरह से समझने का कोशिश करेंगे। चलिए अंतर्ग्रहण जो है भोजन के मुख्य पार्ट हैं, ये सारा चीज़ कार्य करते हैं, तो इसको अच्छी तरह से समझ लेते हैं। देखिए पहला मैंने बोला अंतर्ग्रहण, आप लोग देख रहे हैं अंतर्ग्रहण। चलिए मुंह, यहाँ देख रहे हैं मुंह, भोजन का अंतर्ग्रहण, ठीक है। दांत, दांत क्या करता है, भोजन को चबाता है और चबाने के बाद जीवा, जीवा का कार्य होता है। जब हम चबाते हैं तो लार में लिपट जाता है, जी के द्वारा भोजन को लार के साथ पूरी तरह से मिलाता है, ठीक है। अब क्यों मिलाता है, पीठ के अंदर जो है इसके ग्रंथि जो होते हैं, लार ग्रंथि से निकलने वाला रस को लार ग्रंथि भी कहते हैं। इसके स्ट्रेच लार एंजाइम्स और माल्टोस सकरा भी कहते हैं। जहाँ पे ये भोजन को लार इसलिए पूर्णपेन ये है कि लार में हमारे एक तरह का एंजाइम भी पाया जाता है, जिससे जो है ये पाचन शक्ति अधिक होते हैं, ठीक है, लार के चलते। तो आप लोग को ये पूर्णपेन हम समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आप लोग को यहाँ अंतर्ग्रहण की बात चल रहा था, तो जैसा कि पता है मुंह में हम लोग रोटी लेते हैं, खाते हैं, तो रोटी लेने के बाद जैसे मुंह में लिए थे अंतर्ग्रहण हो गया, भोजन को चबाना, दांत का क्या कार्य है, भोजन को चबाना, और जीवा का क्या कार्य है, भोजन के लार के साथ पूरी तरह को मिलाना, ठीक है। तो लार ग्रंथि, अब आता है भाई लार ग्रंथि, लार ग्रंथि से निकलने वाला रस जो होता है लार रस या लार कहलाते हैं, ठीक है। अब आ गया भोजन ग्रासिका, भोजन ग्रासिका क्या होते हैं, हम आपको पिक्चर से पूर्ण रूपेण समझाएंगे। भाई टेंशन मत लेना कि नहीं समझ में आ रहा सर, पिक्चर के द्वारा समझाएंगे। मुंह से आमाशय तक भोजन की ग्रासिका क्रमाकुचक गति द्वारा ले जाते हैं और ग्रासिका की मांसपेशियों को सुकुंचन द्वारा शिथिलन। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग आ चुके हैं। चलिए देख लेते हैं कहाँ पे क्या होता है। पूर्णपेन बात हम लोग जानते हैं। तो आप लोगों को जैसे पता है, मैंने बताया जीवा, मुख गुहार और ग्रासिका। ग्रासिका जो है नली है, ठीक है। और यकृत आप लोग देख लीजिए, पित्त का भंडार, पित्त का रस, तो और यहाँ पे पित्त नली, अग्नाशय, प्रवेशिका। तो यहाँ पे देख लीजिए आमाशय, ये गुदा द्वार। तो हम लोग जो हैं भोजन जब करते हैं अपने मुंह से, मुख गुहा से, तो ग्रासिका के ओर होते हुए वो कहाँ आते हैं, आमाशय में आते हैं। ठीक है, आमाशय में, आमाशय में आने के बाद उनका जो कार्य होता है वो कार्य करने के बाद वो छोटी आंत में भेज देते हैं। और छोटी आंत में जैसे ही भेजते हैं तो आप लोग को यहाँ अग्नाशय दिख रहा है, ये वाला, ये वाला जो यहाँ पे दिख रहा है आप लोग को, और साथ ही ये वाला जो पार्ट दिख रहा है, लास्ट जो पार्ट आप लोग को दिख रहा है, बाह्य तंत्र, बाह्य दंत, बृहदंत्र ये भी दिख रहा है, और परि परिशेषिका, परिशेषिका द्वारा जो है इस तरह से भोजन, पचे हुए भोजन जब छोटी आंत में जाती है तो ये इस तरह से इधर से हम लोग को गुदा द्वार द्वारा बाहर हो जाता है। अवशिष्ट पदार्थ जो कि अवशिष्ट पदार्थ जो आप लोग सुबह शाम अक्सर जाते ही होंगे अवशिष्ट पदार्थ करने के लिए, तो आप लोग को पता है। तो मुंह द्वारा हम लोग खाना खाए तो पहले जो वो गया पेट में, पेट से कहा गया, वो पेट में जैसे ही गया ग्रासिका के द्वारा जाता है। यहाँ गला जो है ग्रासिका, वो ग्रासिका के जो आमाशय में गया, आमाशय से वो छोटी आंत को ट्रांसफ़र किया, छोटी आंत जो है किसको ट्रांसफ़र करता है, बड़ी आंत को ट्रांसफ़र करता है। और ट्रांसफ़र वो जो है छोटी आंत अपने और पाचन कर लेते हैं, पाचन तंत्र जो हम होते हैं वो पाचन कर लेते हैं। और पाचन करने के बाद जो अवशिष्ट पदार्थ बचता है, मतलब सब चीज़ खींचने के बाद जो अवशिष्ट बच गया जिसका कोई कार्य नहीं होता, वो जो है छोटी आंत तक पहुंचते हैं। और पहुंचने के बाद वो क्या होते हैं, वो घूम के आराम से गुदा द्वार द्वारा बाहर निकल जाते हैं। चलिए आप लोग पूर्णपेन समझ ही गए होंगे। तो चलिए हम लोग ये भी समझ लेते हैं। आमाशय बहुत बार सुने तो सब चीज़ हम आप लोग को इसमें बताएंगे। आमाशय, जठर ग्रंथियाँ, देखिए आमाशय में होते एक जठर ग्रंथियाँ और पेप्सिन पाचक एंजाइम प्रो, प्रोटीन का पाचन करता है। पेप्सिन जो होता है जठर ग्रंथियाँ, आमाशय में जो पाचन वगैरह का कार्य होता है भाई, उसमें भी डिपार्टमेंट बांट दिया गया है कि पाचक एंजाइम जो है प्रोटीन का पाचन करता है पेप्सिन। अब यहाँ पे सबसे बड़ी जो है अच्छी है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जो अम्लीय माध्यम से तैयार करता है, जो कि पेप्सिन की क्रिया में सहायता होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे है श्लेष्मा, अमाशय के आंतरिक स्तर को की अम्ल से रक्षा करता है। तो ये आप लोग समझ गए क्या चीज़, अमाशय समझ गए। अब यहाँ पे देखते हैं आगे की बात हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। आगे का जो हम लोग पाठ पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे शोषण वगैरह, और जो पाठ छूटा हुआ है और शोषण वगैरह हम लोग देखेंगे। तो यार वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। इसका पार्ट टू आएगा, पार्ट थर्ड आएगा, तो जल्दी से जल्दी आप लोग इस वीडियो को कम से कम हंड्रेड लाइक करें, और हंड्रेड लाइक जैसे ही होगा हम इसका पार्ट टू आप लोग के सामने लाएंगे, और उससे पहले भी ला सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं। लेकिन लाइक में कंजूसी ना करें, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है एक नई वीडियो बनाने के लिए। साथ ही जैसे ही आप लोग का सारे बच्चे का डिमांड हो जाएगा, आप लोग कमेंट करेंगे तो हम जल्द ही दूसरा वीडियो लाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके। आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। Thanks for watching my video. यदि आप लोग नए होंगे हमारे चैनल पे, पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। चलिए, जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।